नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूँ दिव्या तोमर। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं इस अंक की हेडलाइंस पर। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन और संयुक्त राष्ट्र बाल कोष यूनिसेफ ने बाल श्रम वैश्विक अनुमान 2020 प्रवृत्तियां और आगे की राह शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की है। शिक्षा मंत्रालय ने उच्च शिक्षा पर अखिल भारतीय सर्वेक्षण रिपोर्ट 2019-20 जारी की। भारत ने वित्त वर्ष 2020-21 के दौरान कृषि निर्यात में उत्कृष्ट वृद्धि दर्ज की। आधी शताब्दी के बाद चीते भारत में पुनर्वासित किए जाएंगे और प्रमुख संस्थागत सुधारों को लागू करने वाले 23 राज्य अतिरिक्त एक दशमलव शून्य छह लाख करोड़ रुपए उधार ले सकते हैं। और अब समाचार विस्तार से। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन यानी आईएलओ और संयुक्त राष्ट्र बाल कोष यूनिसेफ ने बाल श्रम वैश्विक अनुमान 2020 प्रवृत्तियां और आगे की राह शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की है। बाल श्रम को ऐसे कार्य के रूप में परिभाषित किया जाता है जो बच्चों को उनकी बाल्यावस्था, क्षमता और गरिमा से वंचित करता है और उनके शारीरिक और मानसिक विकास के लिए हानिकारक होता है। बाल श्रम वैश्विक अनुमान 2020 प्रवृत्तियां और आगे की राह रिपोर्ट के मुख्य निष्कर्षों की बात करें तो वर्ष 2020 के आरंभ में विश्व स्तर पर 160 मिलियन बच्चे बाल श्रम में संलिप्त थे। इनमें तिरसठ मिलियन लड़कियां और सत्तानवे मिलियन लड़के शामिल थे। विश्व भर में प्रत्येक 10 बच्चों में से लगभग एक बच्चा बाल श्रम से ग्रसित है। बाल श्रम के विरुद्ध वैश्विक प्रगति वर्ष 2016 से स्थिर हो गई है। बाल श्रम में संलिप्त बच्चों की सर्वाधिक संख्या छियासी दशमलव छह मिलियन है, जो कि उप सहारा अफ्रीका में दिखती है। साथ ही यहाँ बाल श्रम का सर्वाधिक प्रसार भी हुआ है। बाल श्रम के कुल बहत्तर प्रतिशत मामले पारिवारिक श्रम से जुड़े होते हैं, जहाँ बालक अधिकतर अपने पारिवारिक खेतों या पारिवारिक सूक्ष्म उद्यमों में कार्य करते हैं। कोविड महामारी की वजह से वर्ष 2022 के अंत तक वैश्विक स्तर पर 9 मिलियन अतिरिक्त बच्चों के बाल श्रम से ग्रसित होने का खतरा है। इस रिपोर्ट में कई अनुशंसाएं भी की गई हैं, जैसे निःशुल्क और उत्तम गुणवत्तापूर्ण विद्यालयी शिक्षा के लिए खर्च में वृद्धि की जाए और सभी बच्चों को दोबारा विद्यालयों में लाने का प्रयास किया जाए। वयस्कों के लिए बेहतर रोजगार को प्रोत्साहन दिया जाए ताकि परिवारों को पारिवारिक आय अर्जित करने के लिए बच्चों की सहायता न लेनी पड़े। ये सुनिश्चित किया जाए कि बच्चों की सुरक्षा के लिए प्रवर्तन तंत्र और बाल संरक्षण प्रणालियों द्वारा समर्थित आवश्यक कानून एवं विनियम उपलब्ध हों। आइए अब बात करते हैं भारत में बाल श्रम की। जनगणना 2011 के अनुसार 5 से 14 वर्ष के वर्ग में 10.1 मिलियन कार्यशील बालक हैं। भारत में कुल कार्यशील बच्चों में से 55% उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश राज्यों में नियोजित हैं। भारत में बाल श्रम के उन्मूलन के लिए कई उपाय भी किए गए हैं, जैसे भारत द्वारा बाल श्रम के सर्वाधिक विकृत स्वरूपों पर अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ के कन्वेंशन 182 और नियोजन की न्यूनतम आयु पर कन्वेंशन 138 की अभिपुष्टि की गई है। बाल श्रम प्रतिषेध और विनियमन संशोधन अधिनियम 2016 और राष्ट्रीय बाल श्रम परियोजना एन तथा बाल श्रम प्रतिषेध के प्रभावी प्रवर्तन के लिए एक मंच पेंसिल पोर्टल की शुरुआत भी की गई है। शिक्षा मंत्रालय ने उच्च शिक्षा पर अखिल भारतीय सर्वेक्षण एशे रिपोर्ट 2019-20 जारी की है। इस सर्वेक्षण रिपोर्ट में देश के सभी उच्च शिक्षा संस्थान शामिल हैं, जिन्हें तीन व्यापक श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है, जैसे विश्वविद्यालय, महाविद्यालय और स्वचालित संस्थान। संस्थान घनत्व, सकल नामांकन अनुपात, छात्र शिक्षक अनुपात, लैंगिक समानता सूचकांक आदि जैसे कई मापदंडों के आधार पर डेटा एकत्र किया जा रहा है। इस रिपोर्ट के निष्कर्षों की बात करें तो प्रति लाख पात्र जनसंख्या पर महाविद्यालयों की संख्या बिहार में सात से लेकर कर्नाटक में उनसठ तक है, जबकि अखिल भारतीय औसत 30 महाविद्यालय प्रति लाख जनसंख्या है। वहीं सकल नामांकन अनुपात की बात की जाए तो उच्च शिक्षा में नामांकित पात्र आयु वर्ग के छात्रों का प्रतिशत शैक्षणिक वर्ष 2019-20 में सत्ताईस दशमलव एक प्रतिशत था, जबकि शैक्षणिक वर्ष 2018-19 में ये छब्बीस दशमलव तीन प्रतिशत था। पुरुषों के लिए सकल नामांकन अनुपात छब्बीस दशमलव नौ और महिलाओं के लिए सत्ताईस दशमलव तीन है। अनुसूचित जाति के लिए ये तेईस दशमलव चार और अनुसूचित जनजाति के लिए अठारह दशमलव शून्य है। पीएचडी स्तर पर इंजीनियरिंग और प्रौद्योगिकी विषयों में अधिकतम संख्या में छात्र नामांकित हैं। इसके बाद विज्ञान विषय का स्थान है। स्नातकोत्तर स्तर पर अधिकतम छात्र सामाजिक विज्ञान के विषयों में नामांकित हैं। उच्च शिक्षा में लैंगिक समानता सूचकांक शैक्षणिक वर्ष 2018-19 के एक दशमलव शून्य शून्य की तुलना में शैक्षणिक वर्ष 2019-20 में एक दशमलव शून्य एक था। इससे पता चलता है कि पुरुषों की तुलना में पात्र आयु वर्ग की महिलाओं के लिए उच्च शिक्षा तक सापेक्षिक पहुंच में सुधार हुआ है। अगली खबर कृषि निर्यात से संबंधित है। भारत ने वित्त वर्ष 2020-21 के दौरान कृषि निर्यात में उत्कृष्ट वृद्धि दर्ज की है। पिछले तीन वर्षों के दौरान स्थिर रहने के बाद कृषि और संबद्ध उत्पादों का निर्यात सत्रह दशमलव तीन चार प्रतिशत बढ़कर इकतालीस दशमलव दो पाँच बिलियन डॉलर मूल्य का हो गया। भारत ने खाद्यान्न, मसालों और जैविक उत्पादों के निर्यात में वृद्धि दर्ज की है। विभिन्न संकुलों से पहली बार निर्यात किया गया है, जैसे वाराणसी से सब्जियां और आम तथा चंदौली से काले चावल। भारत के कृषि उत्पादों के सबसे बड़े बाजार अमेरिका, चीन, बांग्लादेश, संयुक्त अरब अमीरात, Vietnam, Saudi Arab, Indonesia, Nepal, Iran और मलेशिया हैं। भारत में कृषि निर्यात की वृद्धि के लिए उत्तरदायी कई प्रमुख कारक हैं। कोविड द्वारा उत्पन्न अवसर जैसे वैश्विक मदों की कीमतों में अधिक वृद्धि, प्रमुख जींसों की मांग में बढ़ोतरी आदि। कृषि निर्यात नीति 2018 से संबंधित विभिन्न कार्यक्रम हैं। निर्यात प्रोत्साहन के लिए 46 विशिष्ट उत्पाद जिला संकुलों की पहचान की गई है। देश विशिष्ट कृषि निर्यात रणनीति रिपोर्ट तैयार की गई है। भारत के विभिन्न दूतावासों में कृषि प्रकोष्ठों का शुभारंभ किया गया है। भारत ने हाल ही में ऑस्ट्रेलिया में अनार, अर्जेंटीना में आम और बासमती चावल और ईरान में गाजर के बीज के लिए बेहतर बाजार पहुंच प्राप्त की है। Timor Leste, Papua New Guinea, Brazil, Chile और प्यूर्टो रिको जैसे नए बाजारों तक पहुंच स्थापित की गई है।
बासमती चावल के निर्यात के लिए यूरोपीय संघ के मानदंडों का अनुपालन सुनिश्चित किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में पहचान स्थापित करने के लिए घरेलू उत्पादों को भौगोलिक संकेतक यानी जीआई टैग प्रदान किया गया है। आधी शताब्दी के बाद चीते भारत में पुनर्वासित किए जाएँगे। दक्षिण अफ्रीका से लाए जा रहे आठ चीतों का मध्य प्रदेश के कूनो राष्ट्रीय उद्यान में पुनर्वास किया जाएगा। ये विश्व में पहली बार हो रहा है कि एक बड़े मांसाहारी को एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप में स्थानांतरित किया जाएगा। ये राष्ट्रीय उद्यान कूनो पालपुर वन्यजीव अभ्यारण्य, जो कि श्योपुर और शिवपुरी वनभूमि का एक भाग है और अनुकूल अधिवास, शिकार की बहुतायत आदि के कारण चीते के लिए एक उपयुक्त स्थान है। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश द्वारा यही स्थान एशियाई शेरों के अधिवास के लिए भी तैयार किया गया था। मौजूदा स्थान परिवर्तन का प्रयास वर्ष 2010 में आरंभ किया गया था। हालाँकि उच्चतम न्यायालय ने केंद्र को पिछले वर्ष ही इस स्थान परिवर्तन की स्वीकृति प्रदान की थी। भारत में चीते को वर्ष उन्नीस सौ बावन में विलुप्त घोषित किया गया था। एशियाई चीते की उप प्रजाति ईरान में भी पाई जाती है, लेकिन ईरान ने उसे भारत स्थानांतरित करना अस्वीकार कर दिया है। इस कारण सरकार ने अफ्रीकी चीते को भारत लाने की संभावनाओं पर विचार करना आरंभ किया है। आइए अब आपको बताते हैं कि चीते के पुनर्वास का महत्व क्या होगा। एक फ्लैगशिप प्रजाति होने के कारण चीते का संरक्षण घास भूमि और इसके बायोम तथा पर्यावास स्थल को पुनर्जीवित करेगा। फ्लैगशिप प्रजाति ऐसी प्रजातियाँ होती हैं जिनके संरक्षण को अन्य जीवों के संरक्षण के साथ सकारात्मक रूप से सहसंबंधित माना जाता है। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम की अनुसूची एक के अंतर्गत संरक्षित जीवों की सर्वाधिक संख्या घास भूमियों में अधिवासित है। इसके बावजूद घास भूमियाँ देश में एक अत्यधिक उपेक्षित पर्यावास है। आईयूसीएन की सूची में अफ्रीकी चीते को वल्नरेबल और एशियाई चीते को क्रिटिकली एंडेंजर्ड की सूची में रखा गया है। अफ्रीकी चीते की तुलना में एशियाई चीता बहुत मजबूत और फुर्तीला होता है। एशियाई चीता लगभग 50 से 70 की संख्या में है। ये केवल ईरान में पाया जाता है, जबकि अफ्रीकी चीता अफ्रीका के वनों में पाया जाता है। चीतों को जल की अधिक आवश्यकता नहीं होती है और वे शुष्क वनों, घास भूमियों, खुले मैदानों और मरुस्थलीय क्षेत्रों में जीवित रह सकते हैं। अगली खबर अर्थ जगत से। प्रमुख संस्थागत सुधारों को लागू करने वाले 23 राज्य अतिरिक्त एक दशमलव शून्य छह लाख करोड़ रुपए उधार ले सकते हैं। पिछले वर्ष केंद्र सरकार ने राज्यों के लिए उधार लेने की सीमा सकल राज्य घरेलू उत्पाद के तीन प्रतिशत से बढ़ाकर पाँच प्रतिशत कर दी थी। इसमें से एक प्रतिशत विभिन्न सुधार उपायों के चार समूहों पर प्रगति से संबंधित थी। राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम 2003 के तहत सरकार को 31 मार्च 2021 तक राजकोषीय घाटे को सकल घरेलू उत्पाद के तीन प्रतिशत तक सीमित करने की आवश्यकता है। हालाँकि अधिनियम कुछ शर्तों के अधीन वार्षिक राजकोषीय घाटे के लक्ष्य से विचलन के लिए कुछ छूट भी प्रदान करता है। 200 आधार अंकों की वृद्धि में से 50 आधार अंक बिना शर्त होंगे।
जबकि डेढ़ सौ अंक सशर्त होंगे, जिनमें शामिल है एक राष्ट्र एक राशन कार्ड, व्यवसाय करने में सुगमता और विद्युत वितरण तथा शहरी स्थानीय निकाय राजस्व के लिए 100 आधार अंक होंगे। वहीं सुधार का भारांक 25 आधार अंक है। यदि चार सुधार क्षेत्रों में से कम से कम तीन में उद्देश्यों को हासिल किया जाता है तो अतिरिक्त उधारी के 50 अंक की अनुमति दी जाएगी। इन क्षेत्रों से संबंधित केंद्रीय मंत्रालय जैसे विद्युत, आवास और शहरी विकास, वाणिज्य एवं उद्योग और खाद्य इन सुधारों से संबंधित राज्यों के प्रदर्शन की निगरानी और मूल्यांकन करेंगे। आइए अब नजर डालते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों पर। कर्मचारी राज्य बीमा निगम, श्रम एवं रोजगार मंत्रालय ने घोषणा की है कि ईएसआईसी अपने स्वास्थ्य बीमा कवर का लाभ नगर निकायों में संलग्न सभी आकस्मिक और संविदा कर्मचारियों को प्रदान करेगा। ईएसआईसी कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948 के तहत स्थापित एक सांविधिक निगमित निकाय है जो कर्मचारी राज्य बीमा योजना के प्रशासन के लिए उत्तरदायी है। ईएसआई योजना एक स्ववित्त पोषित व्यापक सामाजिक सुरक्षा योजना है। ये योजना में शामिल किए गए कर्मचारियों को नियोजन के दौरान रोग, दिव्यांगता या चोटों की वजह से मृत्यु की घटनाओं से उत्पन्न वित्तीय संकट से बचाने के लिए तैयार की गई है। भारतीय विज्ञान प्रौद्योगिकी और इंजीनियरिंग सुविधाओं का मानचित्र I STEM. I STEM portal अब उपयोगकर्ताओं को कॉमसॉल यानी मल्टी फिजिक्स सॉफ्टवेयर तक पहुंचने में मदद करेगा। कॉमसॉल समूह ने कॉमसॉल मल्टी फिजिक्स सॉफ्टवेयर सूट विकसित किया है। इसका उपयोग विश्व भर में अनुसंधान और विकास के साथ साथ सीखने और निर्देश के लिए विभिन्न प्रकार के कंप्यूटर अनुकरण के एक अनिवार्य उपकरण के रूप में तैयार किया जाता है। आई स्टेम एक राष्ट्रीय पोर्टल है जो शोधकर्ताओं को उनके अनुसंधान एवं विकास कार्य के लिए आवश्यक विशिष्ट सुविधाओं का पता लगाने में सहायता करता है। इसका उद्देश्य देश भर के विभिन्न संस्थानों में अनुसंधान और विकास संसाधनों का एक डेटाबेस निर्मित करके शोधकर्ताओं और संसाधनों को जोड़ना है। ये प्रधानमंत्री विज्ञान प्रौद्योगिकी और इनोवेशन सलाहकार परिषद पीएम स्टाइक मिशन के तहत प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार के कार्यालय की एक पहल है। ऊनी उड़ने वाली गिलहरियों की प्रजातियां। हाल ही में हिमालय में ऊनी उड़ने वाली गिलहरियों की दो नई प्रजातियां पाई गई हैं। इनका नाम तिब्बती ऊनी उड़ने वाली गिलहरी यानी यूपेटोरस टिबेटेंसिस और यूनान ऊनी उड़ने वाली गिलहरी यूपेटोरस निवामंस है। अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ यानी आईयूसीएन ने ऊनी उड़न गिलहरी यूपेटोरस सिनेरिस को एंडेंजर्ड प्रजाति के रूप में सूचीबद्ध किया है। ये विश्व में सबसे बड़ा ग्लाइडिंग स्तनपायी और लंबे समय से विश्व में दुर्लभ तथा सबसे कम अध्ययन किया गया स्तनपायी है। बीसवीं शताब्दी के अधिकांश समय तक इसे विलुप्त माना जाता था। वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी उत्तरी पाकिस्तान में दोबारा खोज की गई थी।
घड़ियाल यानी गेवेलियस गैंगेटिकस। हाल ही में ओडिशा वन विभाग ने घड़ियालों को बचाने के लिए नकद पुरस्कार की घोषणा की है। घड़ियाल मुख्य रूप से चंबल नदी में पाए जाते हैं। इसके अलावा गिरवा नदी जो कि उत्तर प्रदेश में कतरनिया घाट वन्य जीव अभ्यारण्य में है और जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान में रामगंगा नदी और सोन नदी में भी इसकी कुछ आबादी पाई जाती है। महानदी में सतकोसिया गॉर्ज उनके अधिवास क्षेत्र की सबसे दक्षिणी सीमा है। आईयूसीएन की सूची में इसे क्रिटिकली एंडेंजर्ड का दर्जा प्रदान किया गया है। ओडिशा में मगरमच्छों की सभी तीन प्रजातियां हैं, जैसे घड़ियाल, मगर जो कि वल्नरेबल है और खारे पानी के मगरमच्छ लीस्ट कंसर्न की सूची में है। इनके समक्ष कई खतरे मौजूद हैं, जैसे पर्यावास स्थान में परिवर्तन, शिकार का ह्रास और शरीर के अंगों के उपयोग के लिए अवैध शिकार। आइए अब बात करते हैं सुर्खियों में रहे स्थलों के बारे में। दिहिंग पटकाई। असम सरकार ने दिहिंग पटकाई को राष्ट्रीय उद्यान के रूप में अधिसूचित किया है। ये डिब्रूगढ़ और तिनसुकिया जिलों में स्थित है। असम में अब सात राष्ट्रीय उद्यान हैं। रायमोना, काजीरंगा, मानस, नामेरी, ओरंग और डिब्रू सेखोवा अन्य छह हैं। अद्दू एटॉल। हाल ही में मालदीव ने कहा है कि उसने अद्दू एटॉल में भारतीय वाणिज्य दूतावास खोलने पर कोई निर्णय नहीं लिया है। अद्दू एटॉल मालदीव का सबसे दक्षिणी द्वीप समूह है। ये चार चैनलों द्वारा विभाजित है, जिनमें शामिल है गड़कंडू, विलिगिलिकंडू, माकंडा और कोडकंडा। भारत थाईलैंड समन्वित गश्त कॉर्पेट। भारतीय नौसेना और रॉयल थाई नौसेना ने अंडमान सागर में भारत थाईलैंड के तीन दिवसीय इकतीसवें संस्करण का आयोजन किया। दोनों देशों के बीच समुद्री संपर्कों को मजबूत करने और हिंद महासागर के इस महत्वपूर्ण हिस्से को अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिए सुरक्षित रखने के उद्देश्य से दोनों नौसेनाएं वर्ष 2005 से अपनी अंतर्राष्ट्रीय समुद्री सीमा रेखा आईएमबीएल पर कॉर्पेट द्विवार्षिक आयोजन कर रही है। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए, कोविड नियमों का पालन करिए, मास्क लगाइए, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखिए, हाथ और मुंह साफ रखिए और टीका अवश्य लगवाइए। इसके साथ ही विजन आईएएस की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।